तो आइए वीडियो को यहाँ से हम स्टार्ट कर लेते हैं। जब भी आप लोग Jk bank से पेमेंट किसी को सेंड करते हैं तो उसमें यह होता है कि जिसको आपने पेमेंट सेंड की है उस तक वो पेमेंट नहीं पहुँच पाती है। हालांकि यहाँ से ये होता है कि आपके अकाउंट से पेमेंट कट जाती है लेकिन beneficiary अकाउंट तक पेमेंट नहीं पहुँच पाती है। तो उस सिलसिले में आप लोग क्या करेंगे, सारा प्रोसेस मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। स्टेप बाय स्टेप आपको क्या करना होगा। आप बने रहिए मेरे साथ आज की इस वीडियो में। हर साल मेरे साथ हज़ारों के तादाद में लोग जुड़ पाते हैं, आप लोग भी जुड़ सकेंगे। आपको उसके लिए सिर्फ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, तो आप इस चैनल को ज़रूर आज सब्सक्राइब कर ही दीजिए। तो चलिए, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ही दिया, तो अब हम इस वीडियो को यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा इस वीडियो में आपको क्या करना होगा। सबसे पहले आप बेफिक्र रहिए, आपका पेमेंट कहीं भी नहीं जाएगा। जो भी आपका पेमेंट करता है beneficiary अकाउंट तक नहीं पहुंच पाता है, आप घबराइए मत, आप बेफिक्र रहिए। मैं आपको सोल्यूशन प्रॉपरली यहाँ पर दूंगा कि आपको क्या करना होगा, आपको वो पेमेंट वापस आएगी, आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो आइए हम यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं प्रोसेस, हमें क्या करना होगा। जी हाँ, इसके लिए आपको Jk bank की ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करनी होगी। तो वहाँ से आपको एक फार्म डाउनलोड करना होगा। ये वाला फार्म जो आपको स्क्रीन पर इस वक्त दिख रहा है, इसको कहते हैं credit debit card dispute declaration form. इसे आप डाउनलोड करेंगे। मैं सारा प्रोसेस बताऊंगा आपको आगे इसमें क्या करना होगा, कहाँ पर आपको क्या लिखना होगा, कहाँ पर नहीं लिखना होगा, सारा कुछ बता दूंगा मैं। इसको डाउनलोड करने के बाद आपको सबसे पहले ऊपर दिख रहा है राइट साइड में इसका डेट, आप डेट मेंशन करेंगे, आज का ही डेट, जब आप इस फॉर्म को फिलअप करने जा रहे हो। तो लेफ्ट साइड में आएंगे आप, branch head incharge business unit, आप उस ब्रांच का नाम लिखेंगे जिस ब्रांच में आपका अकाउंट होगा, यानी जिस भी आप अकाउंट से ट्रांसफ़र किए हो लेकिन पैसा डिस्प्यूट, ऐसा ही, ठीक है। तो उसके नीचे आपको क्या लिखना होगा, आपको 16 डिजिट कार्ड नंबर, जो भी आपके सेविंग अकाउंट्स का कार्ड नंबर होगा वो आप यहाँ पर इसमें मेंशन करेंगे, ठीक है। तो उसके नेक्स्ट में आप नीचे डेट, यहाँ पर आप डेट मेंशन करेंगे। डेट आप वो एंटर करेंगे जिस दिन आपने ट्रांजैक्शन की थी। तो उसके बाद है टाइम, आप वो टाइम मेंशन करेंगे जिस वक्त पर आपने वो ट्रांजैक्शन की थी। उसके बाद है ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर, जो भी आपका ट्रांजैक्शन नंबर मिलता है उसे आप यहाँ पर एंटर करेंगे। तो उसके नेक्स्ट में है राइट साइड में ट्रांजैक्शन अमाउंट, जो भी आपने अमाउंट ट्रांजैक्शन में किया था वो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। अमाउंट डिस्प्यूटेड, तो जाहिर सी बात है सेम ही अमाउंट होगा, जो आपने ट्रांजैक्शन अमाउंट किया है तो वही अमाउंट होगा डिस्प्यूट वाला। टाइप एटीएम पास ई काम, तो यहाँ पर अगर आपने एटीएम से पैसा, यहाँ पर इसलिए भी है कि अगर आपने एटीएम से विड्रॉल के लिए अप्लाई किया था तो वहाँ पर आपको कुछ इस तरह हुआ तो आप एटीएम करेंगे। तो इसके लिए आप यहाँ पर जब आपने ऑनलाइन किया तो आप इसको यहाँ पर ई काम करेंगे सिलेक्ट, ठीक है। तो उसको यहाँ पर उसके बाद है नेक्स्ट में बैंक मर्चेंट, नेम एंड एड्रेस, तो यहाँ पर आप एंटर करेंगे अपना नाम और एड्रेस जो भी लिंक्ड है आपके बैंक अकाउंट से। तो अगर आप लिखेंगे उसके बाद ब्रांच भी तो ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि हम ऊपर से ही मेंशन कर चुके हैं कि कौन सा ब्रांच है ये, ठीक है। तो उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आएगा इसमें जो फार्म के नीचे है वो मैं आप आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शंस मिल रहे हैं, I dispute the above mentioned transactions for the following reasons. तो यहाँ पर आप रीज़न करेंगे select, cash not dispensed in the ATM, partial dispensation of cash in the ATM, ठीक है। आप तो इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, शॉर्ट में कहूँगा ये आपको, not receiving the goods services accepted by, यहाँ पर आप डेट एंड ये मेंशन करेंगे इसमें। तो उसके नीचे आप the transaction amount was rupees जो आपने ऊपर मेंशन किया है, by the merchant has debited for rupees, अगर मतलब डिफरेंट होगा तो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे वही, अगर सेम ही होगा तो आप सेम यहाँ पर करेंगे। उसके बाद आपको नीचे बस इतना यहाँ पर आपको लिखना है इसमें डेट और जो डिस्प्यूटेड अमाउंट है, तो उसके नीचे आपको जो फार्म का जो अगला हिस्सा आएगा अब मैं आपको वो एक्सप्लेन करूँगा, उसमें आपको क्या-क्या करना होगा। बने रहिए आप मेरे साथ इस वीडियो में। तो अब आप ध्यान से सुनिए, अब आपको डिक्लेरेशन यहाँ पर जो इसका नीचे वाला हिस्सा है वो आपको सबमिट करना है। I hereby confirm that the information mentioned above is true to the best of my knowledge. आपको क्या करना होगा, सिग्नेचर ऑफ कस्टमर, आपको यहाँ पर अपना सिग्नेचर करना होगा। जो भी आपका बैंक अकाउंट है उसमें जो आपने सिग्नेचर किया है वही आपको यहाँ पर करना है। नेम ऑफ द कस्टमर, अपना नाम यहाँ पर लिखना है। अकाउंट नंबर, अपना अकाउंट नंबर यहाँ पर मेंशन करना है। कंटेक्ट नंबर, यहाँ पर आपको अपना कंटेक्ट नंबर लिखना होगा। और साथ ही आपको राइट साइड में इसका दूसरा जो बॉक्स है उसमें आपको डेट मेंशन करनी है। In case of debit card complaints only. तो उसके नीचे देखिए अब आपको क्या करना होगा, जो अब जब आपने इस फॉर्म को फिलअप किया है कम्प्लीटली जिस तरह जिस तरह मैंने आपको गाइड किया है, उसके बाद आपको क्या करना है, note credit card dispute form duly listed in and signed by card holder should be mailed mailed on chargeback at J K B mail dot com. देखिए आपको क्या करना होगा, अब जब आप इस फॉर्म को फिलअप करेंगे तो उसके बाद आपको ये मेल करना होगा जो आपको नीचे यहाँ पर ग्रीन कलर में charge back at J K B mail dot com, इस ईमेल एड्रेस पर आपको ये फार्म, इसकी फ़ोटो आपको सेंड करनी होगी। तो within two three working days में आपको ये सारा पेमेंट डिस्प्यूटेड अमाउंट वापस आ जाएगा। आपको सिर्फ यही प्रोसेस फॉलो करना होगा।
ये वाला प्रोसेस अप्लाई करके मैंने तकरीबन आज तक आठ दस कस्टमरों को इस तरह का हेल्प किया है तो उनके पैसे सेफली वापस आ गए। तो मुझे उम्मीद है कि अगर आपके साथ भी कभी कभार ऐसा हो जाएगा या ऐसा हुआ भी होगा तो आपको भी इसकी एक्सपीरियंस होगी। आप ज़रूर मेरे साथ नीचे कमेंट सेक्शंस में शेयर करेंगे। मुझे उम्मीद है आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में लिखेंगे आपके साथ क्या हुआ था। तो यही प्रोसेस आपको अप्लाई करना होगा। यहाँ पर आप इजीली अपने पैसे वापस वसूल कर पाएंगे। अब आप लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो मेरी इस चैनल पर, ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ही देना। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ ज़रूर। और मुझे इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट्स का। आप ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शंस में मुझे कमेंट लिखेंगे। अगर आपको किसी भी तरह की सहायता की ज़रूरत होगी, आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी, अपना क्वेश्चन लिखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला मैं कोशिश करूँगा आपके सवाल का जवाब देने में। मुझे उम्मीद है आप आगे भी देखते रहेंगे मेरे इस चैनल पर आने वाली वीडियोस को इंशाअल्लाह ताला। Thanks thanks a lot for watching this video. Thanks.